नमस्कार मितल अंचल एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है लिमिट एज एसम में नितने भी बच्चे एग्जाइमनेशन के लिए गहे हैं वो सब जल्दी से जल्दी एग्जाइम दे कर आ जाएं क्योंकि जल्दी एंसियाटी का एक्सप्रेस भी खुलने वाली है आप ल नमस्कार मितल एक लिए उन का स्क्वाइगा बताओ एक का स्कॉर प्लस दो का स्कॉर फ्लस चार का स्कॉर प्लस चार का क्या होगा बथाओ एक क्यूप प्लस दो क्यूप प्लस अव चार क्यूप प्लस डॉड़ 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 एक का स्क्वाइर प्लस दो का स्क्वाइर तीन का स्क्वाइर प्लस दो डो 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 एन माइनस वन का हॉले स्क्वाइर यह होगा एन गुने एन माइनस वन तू एन माइनस वन बाई सिक्स और तीसरा नमबर है बताएए AQ फलस अब दो Q फलस अब तीन Q डड़ ड़ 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 N-1 का हॉल Q N गुने N-1 by 2 S पूरे का हॉल S-square यह दूसरा टाइप था यह पहला टाइप था तीसरा टाइप देखिए भाई A plus AR AR S-square ड़ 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 AR के पावर N-1 यह सब किसमे हो गया R in GP यह GP में हो गया तो बताएए भाई S N बराबर A गुने R के पावर N-1 बटे R-1 R का मान एक से बढ़ा A गुने 1-R के पावर N 1-R R का मान लेस देन 1 अब एक और चौन्था फर्मूला है Cos A Cos A A plus H क्या होगा Cos A Plus Cos A plus H Plus अब Cos A plus 2 H इसका मान होता है Limit H tends to 0 Sine Sine के बतला हमें Cos A plus N Minus 1 by 2 गुने H गुने Sine N H by 2 बते क्या हो जाएगा Sine H by 2 और पाचमा क्या होगा बताईए भाई पाचमा हो जाएगा आप लोग के लिए बताईए पाचमा हो जाएगा Sine A Sine A Plus Sine A plus H Plus of Sine A plus N Minus 1 गुने H इसका मान क्या हो जाएगा Limit H tends to 0 Sine A plus N Minus 1 by 2 गुने H गुने Sine N H by 2 बते Sine H by 2 अब हमारा छट्ठा जो हमारा चेप्टर का नाम है Limit as A Sum Limit as A Limit of A Sum Limit of A Sum का फर्मूला होता है बताईए A से B F of X गुने D X बरावर Limit H tends to 0 H गुने F of A Pलस F of A पलस H पलस F of A पलस 2 H डडडडडडडडडडडडडडडड़ रस्ट बला F of A पलस N माइनस 1 गुने H ब्राकेट 1 जहां A को कहते हैं Lower Limit अब B को कहते हैं Upper Limit Upper Limit अब आप पताईए इसमे N H बरावर क्या होगा Upper Limit माइनस Lower Limit अब यहां से इसको सवाल दिखाएंगे कि सवाल कैसे बनाया जाएगा पहले इसको हम लो एक सवाल है पहला नमबर टाइप है 0 से 1 3X स्क्वाइर प्लस 2X प्लस 1 इंटू डी X कर रहा है Limit as a sum से बनाईए अगर एक नमबर का राता यह दो नमबर का राता इसको कैसे बनाते हैं पहले तो 3X स्क्वाइर का Intrigation प्लस अब 2X का Intrigation 3 constant है बहार गया X स्क्वाइर का Intrigation 2 constant है बहार गया X का Intrigation 1 का Intrigation X 0-7 3 तर 3 X स्क्वाइर का Intrigation X Q by 3 X स्क्वाइर by 2 प्लस X Limit कहां से कहां 0-7 2 से 2 केंशल 3 से 3 केंशल Upper Limit Minus up Lower Limit Upper Limit Minor बनाना है तो ऐसे नहीं पहले इसको नोट कर लिजिए फिर दिखाते हैं आज अब हम आपको दिखा रहे थे हैं कि limit as a sum से इसको कैसे बनाएंगे lower limit a का मान 0 upper limit b का मान 1 n h बराबर upper limit minus lower limit 1 में से 0 गया तो क्या हो जाएगा 1 limit of a sum से limit of a sum से क्या फर्मूला होता है बताईए limit of a sum का फर्मूला a से b f of x गुने dx बराबर limit as tends to 0 h गुने f of a plus f of a plus h plus f of a plus 2 h plus dot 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 f of a plus n minus 1 गुने h bracket 1 या बराबर क्या हो जाएगा limit as tends to 0 h गुने f of a का मान कितना हो जाएगा f of 0 0 plus h 0 plus 2 h dot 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 f of 0 plus n minus 1 गुने h bracket 1 limit as tends to 0 h to h f of 0 plus f of h plus f of 2 h dot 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 f of n minus 1 गुने h function का मान बताई f of x का मान क्या है 3 x square plus 2 x plus 1 f of 0 का मान क्या होगा 3 गुने 0 का हुले square 2 गुने 0 plus of 1 0 का हुले square 0 किसी भी संग्या सब गुना करेंगे 0 0 0 0 0 answer क्या है 1 f of 1 f of h बराबर क्या होगा जहाँ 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 एक्स है वहाँ वहाँ एक्स square plus 2 h plus 1 f of 2 h बराबर क्या होगा 3 तो 3 x के जगा 2 h 2 गुने x के जगा क्या होजाएगा 2 h plus 1 3 गुने 2 का हुले square 4 h square दुदुने के 4 h plus 1 यह हो जाएगा 3 गुने 4 तिया के 12 h square 4 h plus 1 उसके बाद अब नहीं निकालेंगे दुगों निकाल लिए एको लास्ट बलन निकाल लेंगे f of n-1 गुने h n-1 गुने h को कैसे निकालेंगे जहाँ जहाँ x था क्या था 3 गुने n-1 गुने h का हुले square 2 गुने n-1 गुने h plus 1 3 गुने n-1 का हुले square h square 2 गुने n-1 गुने h plus of 1 अब इसको पहिलका इसको एक्वेशन नमबर 1 माल लेचे फ्रॉम एक्वेशन नमबर 1 से आप लोग बताएंगे भाई limit h tends to 0 h गुने f of 0 plus f of h plus of f of 2h plus dot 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 f of n-1 गुने h bracket 1 limit h tends to 0 f of 0 का मान कितना है f of 0 का मान पहले से निकाले है 1 f of h का मान पहले से निकाले है 3h square plus of 2h plus of 1 इसका मान पहले से निकाले है 12h square plus 4h plus 1 अब यहां से क्या हो जाएगा अगर पांच बार रहेगा तो पांच गुने वन दस बार रहेगा तो दस गुने वन बीस बार रहेगा तो बीस गुने वन पचास बार रहेगा तो पचास गुने वन तो बताईए कितना बार है एन बार इसलिए क्या हो जाएगा limit h tends to 0 h गुने 1 कई बार है n बार n से गुना कर देंगे अब देखिए यहाँ जो गार लगाई है h वाले को एक साथ 2 h 4 h n minus 1 गुने h इसको क्या हो जाएगा 2 h plus 4 h 2 गुने n minus 1 गुने h plus of h square वाले को एक साथ क्या हो जाएगा 2 3 h square plus of 12 h square plus dot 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 3 गुने n minus 1 का होले square गुने h square limit h tends to 0 h 2 h यह हो जाएगा n 2 h कमन नेंगे 1 plus 2 plus 3 plus dot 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 स्क्राइब एंड माइनस वन का हल स्क्राइब क्या होजाएगा बताओ ली मीट एसटेंस टू जीरो जाएगा एस एन प्लस दो से दो कैंसिल एन एक गुने एन माइनस वं यहाँ जाएगा थिरी H square N-1 into 2N-1 बटे 6 यह हो जाएगा 3 दूनी के 6 अब देखिए हमको NH का मान मालूम है अपर लिमिट माइनस लोवर लिमिट तो हमको अपर लिमिट का मान 1 था लोवर लिमिट का मान 0 था तो हमको NH का मान मालूम है इसलिए H को अंदर बूरा देंगा लिमिट h tends to 0 यह हो जाएगा n h यह हो जाएगा n h गुने h n minus 1 h square h से गुना कर देंगे तो h q n गुने n minus 1 2 n minus 1 बटे क्या हो जाएगा 2 अब आप लोग देखिए यहाँ n h का मान तो direct जानते हैं कितना के बराबर 1 k बराबर इसका value 1 k बराबर इस h को अंदर उला देंगे तो क्या होगा n h minus h यहाँ क्या है h है 3 बार n b कई बार 3 बार 1 h इसको दे दिए 1 h अंदर वाले को दे दिए 1 h उसके अंदर वाले को दे दिए बटे क्या हो जाएगा 2 n h का मान 1 plus 1 minus 0 plus 1 गुने 1 minus 0 दो गुने 1 minus 0 बटे क्या हो जाएगा 2 1 plus 1 गुने 1 गुने 2 बटे 2 से 2 कैंसे 1 plus 1 plus 1 इसका मान क्या हो जाएगा 3 यही क्या जाएगा finally answer देखिए दोनों से आंसर क्या हैगा same आएगा चाहे इससे बनाई चाहे उससे बनाई दोनों से आंसर क्या हो जाएगा same यह क्या जाएगा finally answer ऐसा सवाल जिसमें lower limit का मान 0 राता है वो बहुत ही आसान होता है लेकिन जिस सवाल में lower limit का मान 1 हो A का मान 1 upper limit का मान 4 हो NH का मान upper limit minus lower limit 4 minus 1 बराबर 3 NH का मान 3 अब बताए as a limit of a sum limit of a sum से आप लोग का क्या फर्मूला होता है limit as a sum limit as tends to 0 H गुने F of A plus F of A plus H F of A plus 2H plus dot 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 F of A plus N minus 1 गुने H limit as tends to 0 H गुने F of A A का मान 1 F of 1 plus H F of 1 plus 2H plus dot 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 F of 1 plus N minus 1 गुने H bracket क्या हो जाएगा बन अब यहां से function का value क्या था F of X बराबर क्या हो जाएगा 3 X square plus 2X F of 1 का value 3 गुने 1 का all square 2 गुने 1 यानि 3 गुने 1 का all square 1 plus of 2 3 गुने 1 plus 2 बराबर 5 F of 1 का मान 5 F of 1 plus H क्या हो जाएगा बताओ 2H आएगा थीन गुने 1 plus H square plus 2H plus 2ぁ क्या हो जाएगा 3 plus 3H Square 3 गुने के 6H plus 2 plus 2H यानि क्या हो जाएगा 3H square 6 अदू क्या हो जाएगा 8H अब पलस अदू कितना 5 F of 1 plus H का मान निकाल लिए एक value और निकाल लिजी F of 1 plus 2H का क्या हो जाएगा जहाँ जहाँ X था वहाँ वहाँ ये मान पूट कर देंगे X का मान क्या था 3 गुने 1 plus 2H का हो जाएगा A square plus B square plus 2AB और इधर क्या हो जाएगा 2 plus 2 दूने के 4H 3 तो 3 1 plus 4H square 2 दूने के 4H plus 2 plus 4H अंदर उलाएगे 3 plus 4 तिया के 12H square 4 तिया के 12H plus 2 plus 4H यहां से क्या हो जाएगा 3 अदू 5 12H square plus 12H 16H पलस 3 अदू 5 F of 1 plus 2H का मान نकाली G एक और मान नकाली F of 1 plus N minus 1 गुने H का क्या हो जाएगा 3 गुने 1 plus N minus 1 गुने H का HALL square 2 गुने 1 plus N minus 1 गुने H का या क्या हो जाएगा 3 गुने a square plus b square plus up to a b मताइए मेरे भाई क्या हो जाएगा 2 plus 2 गुने n minus 1 गुने h यानि क्या हो जाएगा 3 गुने 1 plus n minus 1 का h square h square 2 गुने n minus 1 गुने h 2 plus 2 गुने n minus 1 गुने h अंदर हो जाएगा 3 गुने n minus 1 का h square 3 गुने 6 गुने n minus 1 गुने h पलस अब 2 गुने n minus 1 गुने h यानि क्या हो जाएगा 3 गुने n minus 1 का h square गुने h square 6 अदूब 8 गुने n-1 गुने h 3 अदूब 5 यह निकाल लिए last वाला अब इसके बाद 3 को निकाल लिए इसके बाद छोड़ देना है अब क्या equation number आपका यह 1 था finally तो लिखेंगे क्या हो जाएगा बताएगे हम लोग लिखेंगे from equation number first from equation number first से आपका क्या equation है limit h tends to 0 h गुने f of 1 plus f of 1 plus h f of 1 plus 2 h plus dot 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 f of 1 plus n minus 1 गुने h bracket 1 limit h tends to 0 h गुने f of 1 का मान मालूम है 5 f of 1 plus h का मान मालूम है 3 h is square plus 8 h plus 5 f of 1 plus 2 h का मान 12 h square plus 16 h plus 5 plus dot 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 लास्ट बला क्या हो जाएगा 3 गुने n minus 1 का whole square गुने h square 8 गुने n minus 1 गुने h plus 5 यहां से क्या हो जाएगा बताओ भाई क्या हो जाएगा last क्या हो जाएगा यहां से हो जाएगा कितना क्या बराबर हो जाएगा यहां हो जाएगा limit as tends to 0 h तो h 5 n बार तब 5 गुने n अब चला h बाली को एक साथ लिखे क्या हो जाएगा एक प्लस दो प्लस डो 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 एन माइनस 1 यहां हो जाएगा प्लस अब 3 h स्क्वाइर कमा लेंगे 1 प्लस 4 प्लस डो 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 n माइनस 1 का होल अब स्क्वाइर को ब्रेकेट बान limit as tends to 0 जाएगा h 5n बालस 8 h n गुने n माइनस 1 बाइ 2 प्लस 3 h स्क्वाइर क्या हो जाएगा limit as tends to 0 h गुने 5 n अलस दो चो के आठ, N को S से गुना करो, क्या हो जाएगा, 4NH, अब गुने क्या हो जाएगा, N-1, 3H square, यह हो जाएगा, N गुने, N-1, 2N-1, 226, 3 दुने के 6, अब चेला क्या हो जाएगा, किसका value जानते हैं, NH का, तो यह हो जाएगा, 5, इसको N, S से गुना कर दो, यहाँ पहले से NH का value है, तो इसको छोड़ दो, इस N को H दे दो, NH-H, दूगो H है, एगो H आ गया था, 3 गो, एगो H इसको दे दो, एगो बगलवाले को दे दो, और यह एगो उसके बगलवाले को दे दो, यह हो जाएगा, बटे क्या हो जाएगा, 2, अब NH का मान कितना था वह हमको देखना है, lower limit का मान तो 1 था, अपर लिमित का मान कितना था, वह देख लिजिए, तो अपर लिमित मैनस lower limit, वह किसका value हो था है, NH का, तो यह NH का value क्या हो जाएगा, यहाँ lower limit का मान था, 3X स्क्वाइर प्लस 2X, 3X स्क्वाइर प्लस 2X, यही सवाल था न, सवाल नमर सेवेन नमर था, लो ओर लिमिट का माण, ओन था और अपर लीप का, माण, चार था तो क्या हो जाएगाhet, लू अपर-लिमिट माइनस लूर-लिमिट मतल़र नह कितना है था, चार मिसें गया, तो तीन, तो जहां-जहां N chatting दें दिजी, पांच गुनेशंट पलस चार गुने तीन माइनस जीरो पलस अब तीन गुने तीन माइनस जीरो दो गुने तीन माइनस जीरो बटे क्या हो जाएगा दो तक पास तिया के पंदर पलस चार गुने तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन दुने के छो बटे दू दू तिया के छो क्या हो जाएग अठारा के अठासी लें तीन दू पांच एक छो आएक साथ आंसर क्या हो जाएगा अठात यहीं क्या जाएगा फाइनली आंसर यह दो टाइप आप लोग बहतरीन सी गया होंगे उमीद करते हैं एकसर साइज इस साल अभी टेस्ट में आया था यह कोश्र इक पावर एकस का इंट्रिकेशन ही के पावर है जीरो से दू अपर लिमिट माइनस लोवर लिमिट इक पावर दो किसी के माता पर गुलर एक लाटी मारेंगे यह आंसर हो गया लेकिन मेरे प्यारे बचों इस सवाल को अजय लिम सब्सक्रा इक पावर उपर लिमिट माइनस लोवर लिमिट दो मे से 0 गया ता 2as limit of A सम से immediate of A सम से आप लोग होता है पामुला limit as tends to 0 यह जाएगा h गुने f of a plus f of a plus h plus of f of a plus 2 h plus dot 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 f of a plus n minus 1 गुने h मेरे प्यारे बचो a के जगा कितना पूट कर देना है 0 limit as tends to 0 h गुने f of 0 plus f of 0 plus h plus of f of 0 plus 2 h plus of dot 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 f of 0 plus n minus 1 गुने h यहां से क्या जाएगा बताओ limit as tends to 0 यह जाएगा h गुने f of 0 plus f of h plus of f of 2 h plus of dot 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 f of n minus 1 गुने h यह जाएगा बताओ limit as function का मार function का मतलब जिसका integration निकालना है e k power x f of 0, e k power 0 इसका मान 1 f of h का मान e k power h f of 2 h का मान e k power 2 h dot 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 f of n minus 1 गुने h का मान e k power n minus 1 गुने h आपका क्या equation है बताए equation number first from equation number first से equation number first से क्या हो जाएगा limit as tends to 0 h गुने f of 0 plus of f of h plus of f of 2 h plus dot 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 f of n minus 1 गुने h क्या हो जाएगा limit as tends to 0 h गुने f of 0 का मान 1 e k power h e k power 2 n dot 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 e k power n minus 1 गुने h ये सब क्या हो जाएगा gp में ये gp में है तो gp में sn का फर्मूला क्या होता है a गुने r k power n minus 1 बटे r minus 1 दूसरा होता a गुने 1 minus r k power n बटे 1 minus r ये फर्मूला r का मान जब 1 से छोटा ये फर्मूला जब r का मान 1 से बढ़ा मेरे प्यारे बचो हमारा r का मान r मतलब होता है common ratio gp में जो लोग नहीं पढ़े होंगे common ratio common ratio क्या होता है अगिल का बटे पचिल का अगिल का मान t2 पचिल का मान t1 यानि e के पावर h बटे 1 r बराबर e के पावर h a बराबर क्या होता है first term first term का मतलब क्या हो जाएगा t1 a बराबर t1 बराबर 1 first term निकल गया और common ratio निकल गया s n बराबर क्या होता है a गुन r के पावर n-1 बटे r-1 यानि इस पूरा का मान इस फर्मूला पेड़े देंगे बताइए क्या हो जाएगा यह हो जाएगा limit s tends to 0 limit s tends to 0 limit s tends to 0 h तो h हो जाएगा यहां से यहां a का मान कितना है 1 r का मान क्या निकला e के पावर h उसके पावर n बटे r-1 limit की property जाए 11th class में पढ़े होंगे आप लो limit की property है जोर घाटा गुना भा सब में limit लग जाता है उपर नीचे दोनों में limit लग जाएगा अब यहां से क्या हो जाएगा एगार्मी कलास में limit x tends to 0 e के पावर x minus 1 by x इसका मान होता है 1 एगार्मी कलास में है limit x tends to 0 यहां हो जाएगा h गुने e के पावर n h का मान 2 बटे क्या हो जाएगा limit x tends to 0 e के माथे के उपर वाला का हो जाएगा नीचे जितना से भाग देंगे उतना से गुना इसका मान क्या हो जाएगा 1 e square minus 1 बटे 1 आंसर क्या हो जाएगा e square minus 1 यही क्या जाएगा finally answer अब आखरी सवाल है cos x वह दिखा देंगे इसको पगले आप लोग note कर लीजिए mode वाले सवाल को अगर बनाना है limit as sum में सवाल नमबर 14 यह हो जाएगा 0 से 1 mode of 3 x minus 1 into d mode के अंदर वाले को क्या कर लेंगे 0 3 x बराबर 1 x बराबर 1 y 3 real line पे प्लोट करेंगे 0 और 1 इसके बीच में आता है 1 y 3 mode के इधर हो जाएगा negative इधर हो जाएगा positive यानि इसका 0 से 1 के पास में जाना है mode of 3 x minus 1 एक कहानी बताये थे अगर JP कलोनी से आरी बाबा के दरबार में जाना है तो बीच में आप break कर लेते हैं तो यह हो जाएगा break हम 1 बटे 3 पर break ले लिए 1 बटे 3 से 1 के पास में गए 3 x minus 1 यानि क्या हो जाएगा 0 से 1 by 3 के पास में गए इसका मान क्या हो गिया negative 3 x minus 1 into d यहां से यहां के बीच में गएते हैं इसका मान क्या हो जाएगा positive अब इसका मान निकालना सिखा दी है minus minus क्या हो जाएगा plus 1 minus 3 x का integration plus 1 by 3 से लेकर 3 x minus 1 का integration इसका अलग निकालेंगे इसका अलग निकालेंगे दोनों को निकाल करके जोर देंगे वही क्या जाएगा finally answer एक आखरी सवाल हम लोग पढ़ेंगे पांच नमबर आपको हाँ से नहीं जाएंगे और इस चेप्टर को आप लोग बनाईए और हम लोग स्टार्ट करेंगे कल से differential equation 22 नमर का question आता है differential equation कल नहीं कल से ही differential equation पढ़ेंगे क्या हो जाएगा 17 नमर सवाल है a से b cos x into dx lower limit का संजोग से मान क्या है lower limit का मान a upper limit का मान b n x बराबर upper limit minus lower limit यानि क्या हो जाएगा as a limit of a sum से आप लोग बताई limit of a sum से क्या होता है फर्मूला limit as tends to 0 या हो जाएगा h गुने f of a plus f of a plus h plus of f of a plus 2 h dot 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 f of a plus n minus 1 गुने h बताईए चला यहां से क्या आजाएगा limit as tends to 0 या हो जाएगा a के जगा में क्या डालेंगे a function क्या है f of x बराबर cos x क्या f of a का value नहीं निकालेंगे क्या हो जाएगा cos a f of a plus h का value क्या हो जाएगा cos a plus h f of a plus 2 h का value क्या हो जाएगा cos a plus 2 h यानि क्या हो जाएगा dot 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 f of a plus n minus 1 गुने h का value cos of a plus n minus 1 गुने h यहां से क्या हो जाएगा पहला equation यह है इससे क्या हो जाएगा from equation number first से equation number first से आपको क्या होगा formula limit as change to 0 h गुने f of a plus f of a plus h dot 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 f of a plus n minus 1 गुने h ब्रैकेट क्या हो जाएगा बान limit as change to 0 f h गुने f of a कामा cos a plus cos a plus h plus dot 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 cos a plus n minus 1 गुने h अब आप लोग बताईए इसका formula direct हम लिका लेते limit as change to 0 cos of a plus n minus 1 by 2 गुने h अगुने क्या हो जाएगा sin n h ब्रैकेट 2 ब्रैकेट क्या हो जाएगा sin h by 2 अब आप लोग बताईए क्या हो जाएगा limit as change to 0 cos तो cos a plus n h को अंदर उला देंगे n h minus h बटे 2 उन्हे sin n h का value मालूम है b minus a बटे 2 limit की property होती है जोर घाटा गुना और भाग सब में limit लग जाएगा sin h by 2 a गो h पहले से मौजूद है फर्मूला वाला यह जो h मौजूद रहता है कौन वाला यह h जो फर्मूला वाला वाला हूँ h पहले से मौजूद है sin कौन function trigonometry 11th class में पढ़े होंगे sin एक trigonometry function है उसका angle कहा होना चाहिए नीचे sin में उसके angle से भाग देंगे तो 1 sin का angle h by 2 है h by 2 से भाग देंगे h by 2 से गुना करेंगे इसका value हो जाएगा 1 s से h cancer दू छरब के चल जाएगा उपर limit as tends to 0 दो गुने cos a plus n h का मान b minus a minus of 0 बटे 2 गुने sin b minus a by 2 आप लोग बताइए भाई इसका मान क्या हो जाएगा 1 यहां से क्या हो जाएगा limit as tends to 0 दो गुने cos तो cos यहां से क्या हो जाएगा limit का मान पूट कर दिये हैं तो limit खतम हो जाएगा यहां से क्या हो जाएगा cos a यह दो लगुत हम ले लेंगे 2 a plus b minus a अगुने sin b minus a by 2 बताइए चेला क्या हो जाएगा 2 गुने cos यह हो जाएगा b plus a by 2 अगुने sin यह b minus a by 2 इसका मतलब क्या हो जाएगा 11th कलास में परहे होंगे do गुने cos c plus d by 2 c plus d by 2 गुने sin c minus d by 2 यह किसका फर्मूला होता है यह फर्मूला होता है sin c minus sin d माने sin c c का मान क्या हो जाएगा sin a यह क्या जाएगा finally answer सारे बच्चे को best of luck जो घर पे हैं घर पे बैटे बैटे आप limited sum पौर लेंगे निश्चित रूप से जो इम्तिया आ जाली है सुरिप परताब सींग है और भी जो अच्छे अच्छे बच्चे है तो लिमिट आजे sum को कर लेंगे घर से ही डिफ्रेंसियल इक्वेशन का भी वीडियो आपको मिल जाएगा डिफ्रेंसियल इक्वेशन भी कलास में चलेगा उसके बाद हम लोग वैक्टर 3D में स्टार्ट करने वाले हैं तो जल्दी से जल्दी आप सारे बच्चे आ जाईए वैक्टर 3D 17 मार्क्स कंटेन करता है धने बाद